Dear friends, most welcome to YouTube channel success world MCQ. तो चलिए आज हम लेकर आ चुके हैं Bihar Fireman Target Batch के लिए Special Class 28 को। तो चलिए जल्दी जल्दी से सभी लोग लाइव में आ जाइए। सभी को एक बार गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे। और आज के Special Class में साइंस के प्रश्न लिए गए हैं। तो सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कार चलाते समय अपने पीछे के यातायात को देखने के लिए आप किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करेंगे? ऑप्शन आपके सामने चार दिए गए हैं। चलिए सोच के फटाफट से लाइव चैट में आंसर करेंगे। जी बिल्कुल, आज के सेशन में आपका साइंस से रिलेटेड प्रश्न को लिया गया है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जी बिल्कुल, एक का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। हम उत्तल दर्पण का उपयोग करेंगे। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि ये प्रश्न फायरमैन जीके के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, डॉप्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है किसमें क्या आता है? चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। और अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछिए। जी बिल्कुल, दो का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। किसमें? ओजोन परत की मोटाई मापने में क्या आता है आपका डॉप्सन का प्रयोग। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये फायरमैन के लिए, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किसने प्रस्तावित किया था? चलिए फटाफट से आंसर देंगे। और आपने कितने प्रश्न का सही जवाब किए उनका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और सेशन के लास्ट में। जी बिल्कुल, तीसरे का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, टॉन्सले ने। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए इसी के साथ आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? चलिए फटाफट से आंसर देते जाएंगे। जी बिल्कुल, अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे। जी बिल्कुल, चार नंबर प्रश्न का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। ठीक है, क्योंकि फ़ारेनहाइट में नहीं दिया है आपका, तो ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है सेल्सियस में। ठीक है, मानव शरीर का सामान्य तापमान। चलिए इसी के साथ आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जीवाणु से निपटने के लिए कौन सा डब्ल्यूबीसी कार्य करता है? चलिए फटाफट से आंसर देंगे। काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। जी बिल्कुल, पांच का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर चला जाएगा किसके साथ? बी के साथ चला जाएगा, न्यूट्रोफिल्स। क्या है? जीवाणु से निपटने के लिए न्यूट्रोफिल्स डब्ल्यूसी डब्ल्यूबीसी कार्य करता है हमारे शरीर में। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, एलर्जी से निपटने के लिए कौन सा डब्ल्यूबीसी कार्य करता है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को लिया गया इस सेशन में। जी बिल्कुल, टाइम्स अप। छह नंबर प्रश्न का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। कौन सा जगह? बेसोफिल्स। ठीक है, एलर्जी से निपटने के लिए बेसोफिल्स डब्ल्यूबीसी कार्य करता है हमारे शरीर में। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता कौन प्रदान करता है? ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, इस पर स्टार लगा रहे हैं, ऑप्शन देख लीजिए। चलिए फटाफट से आंसर कीजिए, जल्दी जल्दी से आंसर देते जाएंगे, बिल्कुल भी देरी नहीं लगाएंगे जी, बिल्कुल याद रखिएगा। टाइम सब सात नंबर का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। क्या हो जाएगा? उपयुक्त दोनों, ठीक है। रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता कौन प्रदान करता है? डब्ल्यूबीसी भी करता है और ल्यूकोसाइट्स भी करता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है, उपयुक्त दोनों हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर के रक्त में सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी कौन सी है? टाइम सब जी बिल्कुल याद रखिएगा, आठ का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा। क्या जाएगा? लिम्फोसाइट्स, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। ये सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी है मानव शरीर के रक्त में, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे प्राप्त किया जाता है? लाइमस्टोन से, सिलिका से, बॉक्साइट से या डी जिप्सम से? टाइम सब जी बिल्कुल याद रखिएगा, नौ का राइट आंसर जो भी बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, जिप्सम से प्राप्त किया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस से, ठीक है। और चलिए एक प्रश्न आपसे पूछते हैं, जिप्सम का सूत्र क्या होता है और प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या होता है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखते हैं कितने बच्चे इसका सही जवाब कर पाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, दो वस्तुओं में मध्य कोणीय दूरी मापने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग होता है? चलिए फटाफट से आंसर करते जाएंगे। अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे जी बिल्कुल याद रखिएगा। दस का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। क्या जाएगा? सेंगसेट का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन सी, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कृत्रिम उपग्रह के जरिए संचार के लिए किन तरंगों का प्रयोग किया जाता है? टाइम सब जी बिल्कुल याद रखिएगा, ग्यारह का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, सूक्ष्म तरंग का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, कांच की कौन सी किस्म तापरोधी है? हार्ड कांच, फ्लिंट कांच, पायरेक्स कांच या डी बोतली कांच? टाइम सब जी बिल्कुल याद रखिएगा, बारह का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, पायरेक्स कांच, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, क्लोरोफिल प्रकाश के किस घटक को प्रभावित करता है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे, परावर्तित करता है जी बिल्कुल याद रखिएगा, तेरह का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, हरा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए इसके साथ आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्र धातु नहीं है? काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पीतल, जर्मन सिल्वर, ब्रॉन्ज या डी तांबा। सोच समझ के लाइव चैट में आंसर देते जाइए जी बिल्कुल। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो चलिए चौदह का राइट आंसर आपका ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ? डी के साथ चला जाएगा। तांबा ये आपका मिश्र धातु नहीं है, पीतल भी मिश्र धातु है, जर्मन सिल्वर भी मिश्र धातु है और ब्रॉन्ज भी मिश्र धातु है, लेकिन ये तांबा मिश्र धातु नहीं है। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा एक मिश्र धातु नहीं है? ये प्रश्न रिपीटेड हो गया है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, इंसुलिन का उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। टाइम्स अप। तो सोलह नंबर प्रश्न का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। क्या जाएगा? आइलेट्स एंड क्या जाएगा? आइलैंड्स ऑफ लैंगहैंस द्वारा क्या क्या आता है? इंसुलिन का उत्पादन। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस किसमें विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक होती है? गाजर, अमरूद, आम या डी संतरा। सोच समझ के राइट आंसर करना है और आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करना है। जी बिल्कुल याद रखिएगा, सत्रह का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। सबसे अधिक विटामिन सी जो है संतरा में पाया जाता है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए इसके साथ आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सिनकोना पौधे के किस भाग से कुनैन प्राप्त किया जाता है? टाइम्स अप। तो अठारह नंबर प्रश्न का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, तने की छाल से। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह कौन सा है? टाइम्स अप। जी बिल्कुल याद रखिएगा, उन्नीस का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, शुक्र ग्रह है। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, रानीखेत बीमारी का संबंध किससे है? चलिए जल्दी जल्दी से आंसर देंगे लाइव चैट में। जी बिल्कुल सभी को सात बजे हर रोज आना है सुबह। जी बिल्कुल याद रखिएगा, बीस का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, मुर्गियों से। ठीक है, रानीखेत बीमारी का संबंध आपका मुर्गियों से हो जाएगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, खैरा रोग किस फसल में होता है? आलू, गन्ना, धान या डी मूंगफली। टाइम्स अप। जी बिल्कुल याद रखिएगा, इक्कीस का राइट आंसर आपका सी के साथ चला जाएगा, धान में होता है ये खैरा रोग। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? ये प्रश्न आपका रिपीट हो चुका है, इसका आंसर बता दिया, सैंतीस डिग्री सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हैजा के टीके की खोज किसने की थी? चलिए आंसर कीजिए जल्दी से। टाइम्स अप। जी बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, रॉबर्ट कोच ने। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, प्रिज्म द्वारा विक्षेपण में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? लाल, बैंगनी, नीला या डी पीला। जी बिल्कुल टाइम्स अप। चौबीस का राइट आंसर जो भी बच्चे लाइव चैट में बी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, प्रिज्म में बैंगनी रंग का विचलन सबसे अधिक होता है। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, सेरेबेलम निम्नलिखित में से किसका एक भाग है? चलिए फटाफट से आंसर करते जाएंगे। टाइम्स अप। जी बिल्कुल याद रखिएगा, पच्चीस का राइट आंसर आपका सी के साथ ला जाएगा, ये मस्तिष्क का भाग होता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। आपको बार बार बोल रहे हैं, आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि ये जनरल साइंस के काफी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लिया गया इस सेशन में। नेक्स्ट है, घेंघा रोग किस ग्रंथि को बढ़ने के कारण होता है? बताएंगे जल्दी से, घेंघा रोग मानव शरीर के किस ग्रंथि से बढ़ने से होता है?
जी बिल्कुल, फटाफट से आंसर करेंगे। टाइम्स अप। तो 26 का राइट आंसर आपका ऑप्शन चला जाएगा ए के साथ, थायराइड ग्रंथि के बढ़ने के कारण आपको होता है आपका घेंघा रोग। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। और घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो आयोडीन की कमी से आपका घेंघा रोग होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विटामिन का अनुसूत्र C six H eight O six है? चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। टाइम सब जी बिल्कुल याद रखिएगा, 27 का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा। ये विटामिन सी का अनुसूत्र होता है C six H eight O six, इसको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, स्याही बनाने में कौन सा अम्ल प्रयोग में लाया जाता है? टाइम सब जी बिल्कुल याद रखिएगा, 28 का राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा। क्या हो जाएगा? फ्यूमेरिक अम्ल। स्याही बनाने में अम्ल का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है, 28 का डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, डिप्लोपिया नामक बीमारी शरीर के किस अंग से संबंधित है? चलिए आंसर करेंगे, आंत, हृदय, आंख या डिक, मस्तिष्क। टाइम्स अप। तो जो भी बच्चे 29 का क्या दे रहे हैं, 29 का सी दे रहे हैं, उनका बिल्कुल सही जवाब है, ये आंख से संबंधित है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? टाइम्स अप। जी बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, इस प्रश्न का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, N A O H sodium hydro sorry sorry caustic soda का रासायनिक नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं। प्यूपिल, कॉर्निया, आइरिस या दृष्टिपटल। टाइम्स अप। जी बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब आपका डी के साथ चला जाएगा, दृष्टि पटल, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रबड़ के वल्कनीकरण में प्रयोग किया जाता है? टाइम्स अप। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी के साथ चला जाएगा, एस का यानी कि सल्फर का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, एलपीजी में कौन सा गंधीय पदार्थ प्रयोग होता है? टाइम्स अप। जी बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा, एथिल मरकेप्टन, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, लैंगरहैंस के आइलेट्स किस मानव अंग में पाए जाते हैं? फटाफट से आंसर देंगे, मस्तिष्क, पित्ताशय, यकृत या डी अग्नाशय। जी बिल्कुल आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करके कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। जी बिल्कुल 34 का राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा, ये आपका अग्नाशय में पाया जाता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है, 34 का डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यकृत द्वारा स्रावित पित्त किसमें मदद करता है? पाचन में, रक्त की शुद्धता में, मल त्याग में या डी श्वसन में?
टाइम्स अप। तो 35 नंबर प्रश्न का राइट आंसर आपका ए के साथ चला जाएगा, ये पाचन में मदद करता है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे। अगला प्रश्न है, अस्थि मज्जा में मौजूद कौन सा हार्मोन आरबीसी उत्पादन को बढ़ावा देता है? चलिए फटाफट से आंसर देंगे। टाइम्स अप। तो 36 नंबर प्रश्न का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा, क्या हो जाएगा? एरिथ्रोपोइटिन, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, एरिथ्रोपोइटिन, ठीक है। ये क्या है? आरबीसी उत्पादन को बढ़ावा देता है अस्थि मज्जा में मौजूद, ठीक है। चलिए इसके साथ आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, धनुष टंकार का क्या अर्थ होता है? टाइम्स अप। जी बिल्कुल इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी के साथ चला जाएगा, टिटेनस, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मानव शरीर में किस अंग में शोध के कारण हेपेटाइटिस होता है? जी बिल्कुल याद रखिएगा, इसका सही जवाब है यकृत, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कौन सा विटामिन रक्त को जमने में मदद करता है? चलिए फटाफट से आंसर देंगे। टाइम्स अप। तो इसका सही जवाब आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, विटामिन के। अगर किसी के शरीर में विटामिन के की कमी होता है तो उसके शरीर में रक्त नहीं जम जमता, यानी कि जहां पर अगर आपको किसी शरीर के किसी भाग में चोट लग जाता है तो वहां से देखेंगे ब्लडिंग होना चालू हो जाता है, और जिसके शरीर में विटामिन के की कमी रहता है वहां से खून निकलना बंद जल्दी नहीं होता है, और जिसके शरीर में विटामिन के रहता है वहां तुरंत ही रक्त का थक्का बन जाता है और खून निकलना बंद हो जाता है। तो विटामिन सी सॉरी विटामिन के इस प्रश्न का सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, मलेरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? हृदय, आंत, स्प्लीन या डी यकृत। टाइम्स अप। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका 40 का क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, स्प्लीन, ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन चुंबक से व्यांचित होता है? टाइम्स अप। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका 41 का क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, रेडियो तरंग, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिल्वर पर काला धब्बा किसके कारण उत्पन्न होता है? टाइम्स अप। जी बिल्कुल 42 नंबर प्रश्न का राइट आंसर आपका सी के साथ चला जाएगा, सल्फाइड, ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, वाष्प कणों के आकार की परास कितनी होती है? टाइम्स अप। जी बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर 10 पर पावर माइनस उन्नीस metre, option A correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्पात को कठोरीक करने के लिए किस रासायनिक तत्व की आवश्यकता होती है?
टाइम्स अप। जी बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब आपका ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, मैग्नीज का उपयोग होता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या ताप नाभिकीय संलयन अभिक्रिया का एक उदाहरण है? जी बिल्कुल टाइम्स अप। तो 45 का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, हाइड्रोजन बम। ये आपका ताप नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर काम करता है। थोड़ा सा आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे कि सूर्य किस पर काम करता है, यानी कि नाभिकीय संलयन पर काम करता है या नाभिकीय विखंडन पर काम करता है आपका सूर्य। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो उम्मीद करेंगे आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर ये सेशन अच्छा लगा तो सभी लोग प्लीज दिल से सेशन को लाइक कर देंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट सेशन के साथ सुबह सात बजे।